आज बात कर रही हूं मेक अप की गर्मियों में मेक अप को अपने फेस पर टिकाना हम सब के लिए मुश्किल काम हो जाता थोड़ा पसीना आया नहीं कि आपकी फाउंडेशन आपका vos आपका लुशय germs you know और जाता है पता नहीं कहां चला जाता है और और पसीने के बावचूद भी मेकप आपका खराब नहीं होता है वेल अगर आप मार्केट से मेकप स्प्रे लेने जाएंगे फॉर एक्जामपल अगर मैक का फिक्सिंग स्प्रे लेते हैं तो आपको ये पड़ेगा 1600-1700 के बीच में लेकिन घर पर आप खुद अपने लिए 10 रुपे से भी कम लागत में मेकप सेटिंग स्प्रे बना सकते हो जी हां दोस्तों बिल्कुल भी खर्चा नहीं है इसका और ये आपके घर में मिलने वाली सारी चीजों से भी बन जाता है और इसके जो डिजर्ट्स है वो बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे कि आप मार्किट का मेकप फिक्सिंग स्प्रे यूज कर रहे हो जी हां सभी स्किन टाइप्स को सुच करता है मेकप को लॉंग लास्टिंग बनाता है और इसकी सबसे वड़ी बात यह है कि प्राइब इसके सरte मेकप प्राइमर की तरह से यूज कर सकते हो और से आउर मेकप सेतिंग स्प्रे की तरह से सब्सें हो are you skin is very dry very patchy on even skin tone है और पैची है बहुत ज्यादा और Under the foundation लगाने के बाद वह केङ हो जाती है तो आप makeup लगाने से पहले भी इसे अपने face पर spray करें और makeup करने के बाद भी spray करें तो as a makeup primer as well as as a makeup setting spray आप इसे use कर सकते हो 100% natural है यह कोई chemical नहीं है इसके अंदर और बहुत ही effective है तो चलिए बताती हूं इसे अब कैसे बनाना है कैसे use करना है लेकिन उससे पहले प्लीज मेरे वीडियो को like कर दीजे नीचे like का बचन है already कर दिया है तो आपको मेरी तरफ से धेर सारा प्यार और क्या करना है पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हो तो बही subscribe किये webinar जाना नहीं प्लीज सब्सक्राइब कीजेगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलेगा तो चलिए अब बताती हूं आपको ये make-up setting spray कैसे बनाना है और कैसे use करना है दोस्तों इस make-up fixer या make-up setting spray को बनाने के लिए जो पहली चीज आपको चाहिए वो है एक spray bottle आप पास की किसी shop से जाकर इसे खरीद भी लग सकते हैं या फिर पुरानी कोई spray bottle आपके पास पढ़िया उसे भी use कर सकते हैं second ingredient चाहिए आपको पानी आपको क्या करना है इस spray bottle को हाफ फिल कर लेना है filtered water से tap water मत लीजेगा क्योंकि आप एक cosmetic product बनाने चाहरे हैं तो filtered water लीजेगा या फिर आप distilled water भी ले सकते हैं अब आपको क्या करना है एक bound लेना है उसमें आपको डाल देना है एक चमच aloe vera gel aloe vera gel आपके make-up को काफी लंबे समय तक fix करके रखता है तो यह skin को hydrate कर देता है moisturize कर देता है जिससे की आपकी skin जो है वो make-up को wear कर सकती है लंबे टाइम के लिए तो एक चमच aloe vera gel दाल देंगी मैंने यहां पर quick care का aloe sandal gel यूज किया है इसमें sandalwood भी है और neem भी है लिंक आपको description box में मिल जाएगा तो aloe vera gel आपने डाल दिया इसमें आपको add करना है चार चमच रोज वोटर रोज वोटर रोज वोटर आपकी skin को tone भी करेगा और साथी साथ आपके make-up को भी लंबे समय तक टिकाएगा चार चमच रोज वोटर एड करेंगे और जो next ingredient है व आपको असानी से 10-20 रुपए की मिल जाएगी तो glycerine का एक चमच add कर दिया सभी चीजों को अपने mix कर लेना है और यह जो mixture है आपको किसी funnel की help से अपने spray वोटर में डाल देना है और फिर सभी चीजों को mix कर देना है तो यह बन गया हमारा make-up setting spray या make-up fixing spray इसे आप primer की तर और make-up के बाद भी apply कर सकते हैं आपकी skin बहुत ज़्यादा dry है तो आप make-up से पहले भी use कीजे और बाद में भी use कीजे if your skin is normal or oily then you use it after make-up यह product आपको fridge में रखना है और यह एक महीने तक भी खराब नहीं होगा तो अराम से एक बार बना लीजे और use करते रहे हैं इसको तो चलिए अब बताती हूं इसे make-up के बाद आपको किस तरीके से spray करना है यह हमारा make-up setting spray आपको अपने face पर इसे दूर से स्प्रे करना है पास लाकर स्प्रे नहीं करना दूर से स्प्रे करना है लगभग 15-20 इंच दूर से आपको स्प्रे करना है यह देखिए और इसे लगाते ही आपके face पर आजाएगी dewy finish आपका make-up और निखरेगा और आपकी make-up को long lasting भी बनाएगा यह बहुत ही प्यारा make-up fixing spray है इसे अपने face पर सूखने दीजेगा और बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना है अपने face पर जब तक कि यह सूखना जाए तो यह देखिए make-up की जो finish है और ज्यादा अच्छी हो गई है fixing spray लगाने के बाद तो आप भी घर पर बनाईए यह make-up fixing spray almost प्रीवे बन जाता है और आपके make-up को तरो ताजा रखता है लंबे समय तक केकी नहीं होने देता है foundation को साथ ही साथ आपकी skin के लिए भी बहुत अच्छा है चलिए बना लीजे इसको जल्दी से कैसा लगा यह वीडियो ज़रूर कॉमेंट करकी मुझे बताईएगा नीचे लाइक का थमसब का ब जब भी मैं online आऊंगी जब भी मैं कोई वीडियो अप्लोड करूंगी तो आपके phone की भी गंटी बजेगी आपको notification मिर जाएगा तो चलिए आज के लिए इतना ही फिर मेलूंगी आपसे किसी अच्छे से health tip या फिर किसी beauty वीडियो के साथ तब तक के लिए take good care of yourself, stay healthy, stay happy, stay beautiful bye-bye